नमस्कार सभी को, नमस्कार, गुड इवनिंग। मैं डॉक्टर कविता नोनिया स्वागत करती हूँ आप सभी का टेस्टबुक सुपर कोचिंग के यूट्यूब चैनल पर, जहां पर हम कर रहे हैं आपके हिंदी के पेपर की कंप्लीट रिवीजन आपके जून जेआरएफ के अकॉर्डिंग। तो जून जेआरएफ के अकॉर्डिंग हमारे रिवीजन का आज है डे एट, जिसमें हमने दो मैराथन सेशंस भी लिए हैं और डेली जो है आपको वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आपके विश्लेषण के आधार पर चल रहे हैं। तो आप सभी हमारे इस सेशन को कर दीजिए ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, ताकि सभी लोग जो है वो जल्दी से ज्वाइन कर लें और हम जो है फटाफट सेशन को आगे बढ़ा पाएँ। तो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आप सभी के लिए आज के इस सेशन में रिवीजन के तौर पे रहेंगे। तो आप सभी हमारी क्लासेस के टाइमिंग को ज़रूर ज्वाइन नोट कर लीजिए, जो ऐप पे आपके लिए फ्री भी होती हैं, और हमारे पेड सेशन से जुड़ने के लिए आप इस हेल्पलाइन नंबर के माध्यम से हमारे साथ कनेक्ट कर सकते हैं। और मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, ताकि आपकी कोई भी क्लास जो पेपर वन और पेपर टू है तो कोई भी मिस ना हो। टेलीग्राम के ग्रुप को आप सभी ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए, जो आप सभी के लिए कविता मैम टेक्स्ट बुक के नाम से आप सभी को सर्च करके, स्कैन करके और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। इसके माध्यम से आप सभी जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन जो कक्षा परीक्षा से जुड़े हुए रहते हैं तो उनसे रूबरू हो पाएंगे। बात करते हैं क्वेश्चंस की, तो क्वेश्चन में आप देखेंगे सबसे पहला क्वेश्चन आज के इस सेशन का जो रहेगा, जो आपका मैंने यहाँ पर आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में ये भी मेंशन किया आपको कि जो जून 2020 की शिफ्ट वन हुई थी उसमें एक क्वेश्चन जो है वो आपसे पूछा गया था। जब भाषा संबंधी प्रश्न आप सभी के आते हैं तो कि भाई तारीख जो है वो निम्नलिखित में से किस भाषा का मूल शब्द है, पोर्चुगीज, अरबी, तुर्की और हिंदी। ज्यादातर प्रश्न जो है वो आपसे जो भाषा के पूछे जाते हैं, तुर्की शब्द आपसे पूछे जाते हैं विदेशी वालों में, और अरबी है, तुर्की है, उर्दू के हैं और हिंदी के। तो इन चार कैटेगरी, देशज भाषा वाले तो मोस्टली पहचान भी जाते हैं, तत्सम वाले भी आप पहचान जाते हैं, तत्सम से बने हुए तद्भव भी पहचान जाते हैं। जो उर्दू पुर्तगाली तो इनकी जो इंपॉर्टेंट है तो उसकी एक सीरीज जो है मैं आप सभी के साथ में शेयर करूंगी, उसको आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है, तो वेरी इंपॉर्टेंट रहेगी। या आपको ऐसा लगता है कि भाई ये वाला शब्द मुझे पूछना है कि ये कौन से, तो आप वीडियो के कमेंट सेक्शन में आप कमेंट कर सकते हैं कि ये वाला जो शब्द है ये किस भाषा का है मैम बताइए। तो जब वीडियो आपकी कंप्लीट हो जाती है उसके बाद में जो कमेंट सेक्शन रहता है, क्योंकि वो वाला कमेंट सेक्शन आपका परमानेंट रहता है, वो दिखता है हमें, तो उसमें आप पूछ लीजिएगा। तो यहाँ पे आप देखेंगे तारीख शब्द जो है वो किस भाषा का मूल शब्द है, तो ये अरबी भाषा का मूल शब्द है।
अगला प्रश्न है, हिंदी रंगमंच को हिंदी भाषी प्रदेश की सांस्कृतिक पूर्तियों और आकांक्षाओं का प्रतिनिधित्व करना होगा, रंगों और राशियों को के हमारे विवेक को व्यक्त करना होगा। उपयुक्त कथन जो है वो निम्नलिखित में से किस नाटक की भूमिका से संबंधित है? आगरा बाजार, एक और द्रोणाचार्य, आषाढ़ का एक दिन और चंद्रगुप्त। इनमें से ये किसमें जो है वो लिखा गया है, किस नाटक की भूमिका में? जून 2019 में आया हुआ ये प्रश्न है। बताइए किस नाटक की भूमिका में ये कथन जो है वो कहा गया है? तो यहाँ पे आप देखेंगे रंगमंच से जुड़ा हुआ स्वरूप है और रंगमंच का जो स्वरूप है मोहन राकेश जी, जो रंगमंच के बहुत बड़े नाटककार भी माने गए हैं। तो आषाढ़ का एक दिन जो मोहन राकेश जी का नाटक है, जो कालिदास जी के द्वंद्व को आधार बना करके लिखा गया है, उस स्वरूप में आपको ये देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आप इसको देख भी सकते हैं कि ये आपका मोहन राकेश जी का नाटक है, ये मोहन राकेश जी का नाटक है। आगरा बाजार आपके हबीब तनवीर का नाटक है। एक और द्रोणाचार्य जो है आपके शंकर शेष का नाटक है और चंद्रगुप्त जयशंकर प्रसाद जी का नाटक। अगला प्रश्न है, फोर्ट विलियम कॉलेज कलकत्ता के संबंध में कौन से कथन सही नहीं है? जून 2020 शिफ्ट वन में, पहले आपका शिफ्ट में हो रहा था, ठीक है, फिर शिफ्ट हटाई गई और अब जो है वो ऑफलाइन से ऑनलाइन कर दिया गया। तो कितने सारे चेंजेस जो है वो 2018 के बाद में हो चुके हैं, आप देख पा रहे हैं। तो फोर्ट विलियम कॉलेज कलकत्ता के संबंध में कौन सा सही नहीं है? इस कॉलेज के प्राचार्य जॉन गिलक्राइस्ट थे। इंग्लैंड से नवागत अंग्रेज अफसरों के प्रशिक्षण की व्यवस्था थी। आधुनिक भारतीय भाषाओं की जानकारी नहीं दी जाती थी। इसकी स्थापना 1800 में हुई थी। तो कौन सा स्वरूप जो है वो आपको इसमें सही मिलेगा? तो देखिए, आधुनिक जो भारतीय भाषाओं की जानकारी इसमें नहीं दी जाती थी, तो नहीं दी जाती थी ये सही नहीं है, क्योंकि आधुनिक भारतीय भाषाओं की जानकारी फोर्ट विलियम कॉलेज के माध्यम से दी जाती थी। कॉलेज के प्राचार्य जो है वो गिलक्राइस्ट थे। इंग्लैंड से नवागत अंग्रेज अफसर जो है वो प्रशिक्षण के लिए आते थे और आधुनिक भारतीय भाषाओं की जानकारी इसमें दी जाती थी और इसकी स्थापना 1800 में हुई थी। अगला प्रश्न है, तो ये प्रश्न आपका पूछा गया जून 2020 में। अगला प्रश्न है, रस गगन गुफा में अजर झरे अजपा सुमिरन जाप करे, उक्त पंक्तियों में गगन गुफा का अभिप्राय क्या है? गगन गुफा का अभिप्राय क्या है बताइए।
आसमान में स्थित गुफा, गगन मतलब आसमान है ना, और अलौकिक गुफा, सहस्रार चक्र और मूलाधार चक्र। ठीक है, तो ये स्वरूप जो आप सभी का है ये रहस्यवाद से जुड़ा हुआ पद है, रहस्यवाद से जुड़ा हुआ जो है ये पद है। और रहस्यवाद आपको देखने को मिलेगा कबीर जी, ठीक है। मोस्टली आप जब संत काव्यधारा की बात करें तो कबीर जी में, मीराबाई में भी है, महादेवी वर्मा में भी है, तो धीरे धीरे आप आगे बढ़ते हैं। तो कबीर जी ने जो कुंडलिनी जागृत है, साधना पद्धति है, उस स्वरूप में ये बात जो है वो कही है। जब साधना पद्धति की बात की जाती है तो उसी स्वरूप में सहस्रार चक्र को गगन गुफा में आ, कहा गया, जहां पर कह रहे हैं सहस्रार चक्र में आ, का जो स्वरूप है अजर झरे, अर्थात जो कभी नष्ट नहीं होता रहता, ऐसा जो अमृत है वो झरता रहता है। अगला प्रश्न है जो जून 2020 में ही आपका पूछा गया है, स्त्री नाटककारों की कौन सी रचनाएं हैं इसमें? प्रजा ही रहने दो, बिना दीवारों का घर, उत्तर उर्वशी और नेपथ्य राग। बताइए। तो यहाँ पर आप सभी देखेंगे कि कौन से स्त्री नाटककारों की जो रचनाएं आप सभी को दिखाई दे रही हैं वो है आपकी बिना दीवारों का घर और है नेपथ्य राग, प्रजा ही रहने दो और उत्तर उर्वशी जो है वो स्त्री नाटककारों की रचनाएं नहीं। नया लेखक उनसे डरता है, पुराना घबराता है, पंडित सिर हिलाता है। वे पुराने की गुलामी पसंद नहीं करते, नवीन की गुलामी तो उनके लिए एकदम असहनीय है। उपयुक्त कथन जो है वो किस लेखक के बारे में कहा गया है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी के लिए, महावीर प्रसाद द्विवेदी ने भारतेंदु हरिश्चंद्र के लिए, नंद दुलारे वाजपेयी ने हजारी प्रसाद द्विवेदी के लिए, हजारी प्रसाद द्विवेदी ने आचार्य रामचंद्र शुक्ल के लिए जून 2020 में पूछा गया प्रश्न। शिफ्ट टू में अब तो आपकी एक ही शिफ्ट हो रही है, ठीक है, एक ही शिफ्ट में हो रहा है पेपर आपका। पहले अलग अलग स्वरूप में आप देखेंगे, जब ऑफलाइन पहले 2018 तक था भी तो पेपर वन होता था, फिर गैप मिलता था, फिर पेपर टू होता था। इस बार एक साथ ही होगा, तीन घंटे में पेपर वन पेपर टू एक साथ ही मिलेंगे आपको। तो नया लेखक जो है उनसे डरता है, तो हजारी प्रसाद द्विवेदी जी जो है वो रामचंद्र शुक्ल के लिए ये बात कह रहे हैं। इंपॉर्टेंट कथन है। अगला प्रश्न, रीतिकालीन वीर काव्य की प्रमुख विशेषताएं कौन सी हैं? रासो काव्य की अपेक्षा में अधिक प्रमाणिक है, इसमें तत्कालीन इतिहास सुरक्षित है, इसमें चमत्कारिक वर्णन और भाषाई खिलवाड़ बहुत अधिक है, किसी वीर काव्य में फिरंगियों का भी वर्णन किया गया है। तो कौन से सही उत्तर हैं इसमें कि रीतिकालीन वीर काव्य की प्रमुख विशेषताएं जो हैं? 2019 में पूछा गया प्रश्न, बताइए। तो रीतिकालीन वीर काव्य की जो प्रमुख विशेषता है वो क्या है? ये देखिए यहाँ पर, रासो काव्य की अपेक्षा जो है रीतिकालीन वीर काव्य अधिक प्रमाणिक है, ये आ, सही है इसमें। दूसरा आप देखेंगे कि इसमें तत्कालीन इतिहास भी सुरक्षित है जो वीर काव्य है, और किसी वीर काव्य में फिरंगियों का भी वर्णन है। इसमें चमत्कारिक वर्णन, भाषाई खिलवाड़ बहुत अधिक नहीं है, ठीक है, बहुत अधिक जो है वो इसमें भाषाई खिलवाड़ नहीं किया गया है। अगला प्रश्न है, आलोचना ग्रंथों को उनके आलोचकों के साथ में आपको सुमेलित करना है। साहित्य क्यों, भाषा और संवेदना, लोकवादी तुलसीदास, कविता की तीसरी आंख, कौन सी रचना किसकी है? विश्वनाथ त्रिपाठी, प्रभाकर श्रोत्रिय, जगदीश गुप्त, विजयदेव नारायण शाही, रामस्वरूप चतुर्वेदी। जनवरी 2017 हिंदी पेपर टू का ये प्रश्न आप सभी के सामने दिखाई दे रहा है ना? सभी को दिखाई नहीं दे रहा? चलिए तो मैं बोल रही हूं वैसे वैसे आप इसे मैच कर लेना, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा जो मैं बोल रही हूं इस पे। साहित्य क्यों, ठीक है, साहित्य क्यों ये वाला जो आपका आलोचना ग्रंथ है ये किसका है भाई? विजय देव नारायण शाही का है। साहित्य क्यों जो है ये विजय देव नारायण शाही, ठीक है, शाही का साहित्य क्यों है। भाषा और संवेदना, ठीक है, जैसे संवेदना का इतिहास है वैसे ही भाषा और संवेदना भी राम स्वरूप चतुर्वेदी जी का है। लोकवादी तुलसीदास, लोकवादी तुलसीदास है विश्वनाथ त्रिपाठी जी। तो लोकवादी तुलसीदास जो है वो है विश्वनाथ त्रिपाठी जी का। कविता की तीसरी आंख प्रभाकर श्रोत्रिय, ठीक है, ये है आपके प्रभाकर श्रोत्रिय का कविता की तीसरी आंख, ठीक है। तो इस तरह से ऑप्शन बी जो है वो आपका सही आंसर। अगला प्रश्न है, धूमिल ने रोटी और संसद कविता में कितने आदमियों का जिक्र किया? चार, पांच, दो, तीन। जन जून 2020 में पूछा गया प्रश्न। हम्म बताइए। वेरी गुड। तो एक आदमी रोटी, एक आदमी रोटी बेलता है, एक आदमी रोटी खाता है, एक तीसरा आदमी भी है जो ना रोटी बेलता है, जो ना रोटी खाता है। मैं पूछता हूं ये तीसरा आदमी कौन है और मेरे देश की संसद मौन है। तो धूमिल जी ने बड़ा ही करारा व्यंग्य जो है वो प्रजातंत्र पर करते हुए और क्या कहा कि ये तीसरा आदमी कौन है, ठीक है। तो यानी कि कुल तीन आदमियों का जिक्र जो है उसमें हुआ है। निम्नलिखित काव्य कृतियों में कौन सी रचनाएं सन 1936 में प्रकाशित हुई हैं? इसमें से कामायनी, गुंजन, राम की शक्ति पूजा और पल्लव, इनमें से कौन सी रचनाएं जिनका प्रकाशन 1936 में हुआ था? बताइए। तो यहाँ पे आप देखेंगे किसका प्रकाशन जो है वो 1936 में हुआ है। तो ये स्वरूप आपको दिखाई देगा कामायनी, जिसका रचना काल 1900 आपका पैंतीस है, लेकिन प्रकाशन जो है 1936 में हुआ है। जयशंकर प्रसाद जी की ये रचना है, ठीक है, जयशंकर प्रसाद जी की रचना। तीसरा सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की रचना है राम की शक्ति पूजा, जहां राम को सामान्य मानव के रूप में चित्रित किया गया है। ये भी आपकी 1936 में रचना आती है। पल्लव और गुंजन जो सुमित्रा नंदन पंत जी की रचना है। तो एक और तीन जो है ये आपकी किसमें आ जाएंगी, 1936 में प्रकाशित रचना है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किन लेखकों का संबंध मुख्यतः बिंब से संबंधित ग्रंथों के लेखन से है? T S Eliot, Frank Conrad, C D Lewis और क्लिंथ ब्रुक्स। ठीक है, बिंब से संबंधित है। ठीक है, बिंब का स्वरूप जो है वो अभी आपको बताऊंगी, पहले इस क्वेश्चन का आंसर कर दीजिए, क्या होगा। हम्म जो आपका 2018 का ही जो ऑफलाइन आपका पेपर हुआ था, 22 जुलाई 2018 में आपका लास्ट बार ऑफलाइन हुआ था, तो उस ऑफलाइन वाले में से ही आपका एक क्वेश्चन जो है वो लिया गया है। तो किन लेखकों का संबंध मुख्यतः आपका बिंब से है? तो देखिए सीडी लेविस जो आपके आते हैं, ठीक है, ये तो इन्होंने तो बिंब की बहुत अच्छी परिभाषा भी दी है इसमें, और फ्रैंक करमोड, ठीक है, तो दो और तीन जो है वो इसका सही उत्तर होगा। बिंब क्या है? बिंब का स्वरूप, जैसे मान लीजिए मैंने ऐसे कहा, जो मैंने क्या कि भाई कवि ने ये कहा कि भाई मेघ में आसमान से उतर रही है संध्या सुंदरी परी सी, ठीक है, तो आपके समक्ष जो एक सुंदरी का वर्णन आता है, और पायल पैरों में पहन करके छम छम छम, तो जो चित्रात्मक जो आंखों के माध्यम से दर्शनीय हो, वो जिसका चित्र उपस्थित हो जाए वो आपका क्या हो गया, चित्रात्मक। छम छम झम झम मेघ बरसते झमझम, तो ये आपके सुनने का विषय है, तो श्रव्य बिंब हो गए, ठीक है। और कोई सूंघने का विषय है तो घ्रातव्य बिंब हो गए, और स्पर्श का विषय है तो स्पर्श बिंब हो गए, ठीक है। इस तरह के जो बिंब का स्वरूप है वो ज्ञानेंद्रियों से संबंधित है। उसके अलावा भी बिंब के अलग अलग जो मिश्रित बिंब हैं और इस तरह से स्वरूप उसमें निर्धारित किया गया है। निम्नलिखित आचार्यों का सही कालानुक्रम आपको बताना है कि क्या होगा। रुय्यक, कुंतक, आनंदवर्धन और दंडी। 2019 में ये पूछा गया प्रश्न। तो वेरी इंपॉर्टेंटली भाई आप भामह हैं, भामह छठी शताब्दी में आते हैं, उससे पहले भरत मुनि आपके दूसरी शताब्दी में आ जाते हैं, ठीक है। तो भामह, भामह के बाद में आप दंडी देखेंगे तो ये दंडी आपके सातवीं शताब्दी में आ जाएंगे, आनंदवर्धन नौवीं शताब्दी में आ जाएंगे, दसवीं शताब्दी में आ जाएंगे, ग्यारहवीं में आ जाएंगे। इस तरह से स्वरूप जो है आपका इसके अंतर्गत रहेगा। तो ऑप्शन फोर इसमें सही आंसर होगा। पिया मोर बालक हम तरुणी, कौन तम चूकी भले हु जननी। इन पंक्तियों में किन विसंगतियों का वर्णन हुआ है ये बताना है। अनमेल विवाह, स्त्री की भाग्यवादिता, दाम्पत्य जीवन के प्रति उदासीनता और काम पिपासा। किस तरह का चित्रण जो है वो इसके अंतर्गत आपको दिखाई देता है। पिया मोर बालक हम तरुणी, पहली पंक्ति से हमें जो है इसके बारे में पता चलता है कि क्या स्वरूप इसमें आया है, अनमेल विवाह, ठीक है। पिया मोर बालक हम तरुणी, अर्थात यहाँ पर जो है तरुणी अर्थात वह यौवन से परिपूर्ण है और तो अनमेल विवाह का स्वरूप इसमें आए, स्त्री की भाग्यवादिता, ठीक है, कौन तम चूकी भले हो जननी, ठीक है, और न जाने क्या चूक हो गई है तो हम तो इसकी माता स्वरूप जो है वो आ रहा है, तो ये वर्णन इसमें आए। फिर दाम्पत्य जीवन के प्रति जो है, जब हम उम्र का स्वरूप इसमें नहीं है, अनमेल विवाह का रूप है, तो क्या आ गया है भाई, दाम्पत्य जीवन के प्रति उदासीनता आ गई है, ठीक है, कोई भी जो मन में भाव है उसके नहीं आ रहे हैं, तो यहाँ पर ये स्वरूप जो है इसके अंतर्गत आ, अच्छा उदासीनता नहीं, जो स्वरूप आएगा कि भाई जो काम भावना है, ठीक है, काम भावना, काम पिपासा, ठीक है, पिपासा अर्थात प्यास, ठीक है, काम इच्छा, ठीक है, इनका स्वरूप जो है वो इसके अंतर्गत आया है। तो ऑप्शन बी जो है एक, दो और चार जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, दो कथन दिए गए हैं, पहला स्थापना है, दूसरा तर्क है। तो कथन क्या है, छायावाद रीति काव्य की भांति शुद्ध मांसल प्रेम का काव्य है। तो तर्क क्या कहता है, क्योंकि छायावादी कविता में व्यक्तिनिष्ठ वासना की अभिव्यक्ति हुई है। तो क्या कथन इसके अंतर्गत सही होगा, क्या आ, गलत होगा, छायावाद के संदर्भ में आपको ये बताना है। हम्म, वेरी गुड। तो जब आप छायावाद की बात करते हैं तो छायावाद के अंतर्गत आपको आत्माभिव्यक्ति का वर्णन मिलेगा, और रीति काव्य में, रीति काल में क्या मिलेगा, श्रृंगारिकता है, आश्रयदाता के स्वरूप में दरबारी साहित्य का वर्णन है। तो छायावाद रीति काव्य की भांति शुद्ध मांसल प्रेम का काव्य नहीं है। छायावाद में जो कवियों ने आत्माभिव्यक्ति, भाई जयशंकर प्रसाद है, निराला है, महादेवी वर्मा है, सुमित्रा नंदन पंत है, ये छायावाद के चार आधार स्तंभ कहलाते हैं। तो इन्होंने शुद्ध मांसल प्रेम का काव्य नहीं लिखा है। रीतिकाल में रीतिकालीन जो कवि थे उन्होंने एक तरफ तो अपने आचार्यत्व को प्रदर्शित किया है और दूसरी ओर उन्होंने क्या दिखाया है, दूसरी ओर उन्होंने ये दिखाया है कि भाई अपने आश्रयदाता के मनोरंजन के साथ साथ उन्होंने नायिका भेद का वर्णन किया है। तो नायिका भेद का वर्णन करते हुए उन्होंने शुद्ध मांसल प्रेम का स्वरूप इसमें दिखाया है। तो ये उसकी भांति नहीं है छायावाद, ठीक है, तो ये हो जाएगा। क्योंकि छायावादी कविता में व्यक्तिनिष्ठ वासना की अभिव्यक्ति हुई है, तो व्यक्तिनिष्ठता का स्वरूप आपको जरूर मिलेगा, लेकिन वासना, व्यक्तिनिष्ठ वासना का स्वरूप जो है उसमें नहीं आता है। तो दोनों ही कथन जो है इसमें गलत हो जाते हैं। जून ये आपका 2019 में पूछा गया प्रश्न। प्रकाशन वर्ष के अनुसार निम्नलिखित उपन्यासों का अनुक्रम क्या होगा? ठीक है, समय सरगम, मैयादास की माड़ी, लालटेन की छत और आधा गांव। क्या होगा इसका सही अनुक्रम बताइए।
तो यहाँ पर आप देखेंगे कि क्या होगा। सबसे पहले तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि कौन सा जो है वो आ, किसका है। तो आधा गांव आप देखेंगे राही मासूम रजा, ठीक है। लालटेन की छत आपका आ जाएगा निर्मल वर्मा, ठीक है। मैया दास की माड़ी किसका है बताइए, कमेंट सेक्शन में आंसर कीजिए सब लोग। और समय सरगम, हम्म, तो ये आ गया आपका भीष्म साहनी और समय सरगम कृष्णा सोबती, कृष्णा सोबती। अब अगर हम इनके क्रम पे चलें, इनके क्रम को अगर हम देखते हैं तो हम पीछे से इधर से स्टार्ट कर देते हैं। भाई ये समय सरगम जो है वो आपका 2000 में आ जाता है, ठीक है। समय सरगम कब आ रहा है आपका? कृष्णा सोबती जी का 2000 में आ रहा है। मैया दास की माड़ी जो है ये आपका 1988 में आ रहा है, ठीक है। आगे फटाफट बताते जाइए क्विकली, आपको ये याद होना चाहिए। लास्ट क्वेश्चन है इस सेशन का आज का ये। तो यहाँ पर आप देखेंगे निर्मल वर्मा जी का लालटेन की छत छत जो है 1970 में आ जाएगा।
आधा गांव राही मासूम रजा जी का उन्नीस सौ छियासठ, ये सारे जो है वो आपके ईस्वी में है, ठीक है, ये ईस्वी में जो है वो आपके दिए गए हैं भीष्म साहनी जी, ठीक है। और लास्ट वाला आपका समय सरगम। तो इस तरह से ये आपका पूछा गया प्रश्न जो है जो दो हज़ार अठारह की परीक्षा में, और इसी तरह के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए हम आगे भी लेके आते रहेंगे। तो अब है आपके होमवर्क क्वेश्चन की बारी। जो होमवर्क क्वेश्चन मैं आप सभी को देती हूँ उसका आंसर आप सभी वीडियो समाप्ति के बाद में कमेंट सेक्शन में जरूर किया कीजिए, जिससे आप सभी के जो याददाश्त है क्वेश्चंस को याद करने की वो बढ़ती रहेगी, ठीक है। चलिए, तो प्रश्न है आपके लिए, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी को, निराला जी भी वैसे इनकी उपाधि है, जो क्वेश्चन मैं आपसे पूछने जा रही हूँ वो थोड़ा इसी से जुड़ा हुआ है। निराला जी को महामानव की उपाधि, महामानव, महामानव की उपाधि किसने दी? मतलब महामानव जो है वो निराला जी को किसने कह करके पुकारा है? वीडियो समाप्ति के बाद में कमेंट सेक्शन में आंसर कीजिएगा, वहीं पर आपको आंसर रिसीव भी होगा। तो निराला जी भी इनकी भैया निराले व्यक्तित्व के थे, तो निराला भी इन्हीं का उपनाम है। महामानव की उपाधि जो है इनको किसने दी है, ये आंसर आप सभी को करना है वीडियो समाप्ति के कमेंट सेक्शन में। और फिर हम आप सभी से मिलते रहेंगे। टाइमिंग्स आप नोट कर लीजिए, और वेरी इंपॉर्टेंटली आपके लिए फ्री क्लासेस जो है ऐप पे भी चलाई जाती है, जहां पे मोस्ट इंपॉर्टेंट आपको पाँच सौ हजारों क्वेश्चन जो है मेरे द्वारा कराए हुए एकदम फ्री जो है आपको मिलेंगे। तो आप हमारे ऐप पे जा करके और उन क्वेश्चंस को के माध्यम से अपनी तैयारी को बेहतरीन बना सकते हैं। और हमारे पेड सेशन से जुड़ने के लिए आप इस हेल्पलाइन नंबर से कनेक्ट कर सकते हैं। वो आप सभी जो है अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, ताकि आपकी कोई भी क्लास मिस ना हो। मैं डॉक्टर कविता नोनी आपको धन्यवाद देती हूँ। मुलाकात होगी आपसे नेक्स्ट सेशन में। Thank you.